वेलकम तो माई चैनल और आज हम जनरल एक्वेशन ओफ दी प्लेण के बारें पड़ेंगे ठीका जैसे लास्ट पार्ट में बात कर रहे थे कि जनरल एक्वेशन ओफ दी प्लेण कुछ इस तरीके से ठीका ना यह x plus by plus c z d के बढ़ाबर इस तरीके से ठीका अब इस चीज़क तो प्रूफ करना में ठ Mayouelle कि इस तरीके से बस प्रूफ के लिए क्या करना पड़ेगा सब से पहले ठ दो पॉइंट लिए कुछ इस तरीके से लाइन पर जैसे इस तरिके से मालों को फी और क्यों दो पॉइंट लिए ठीके न क्यों क्योंकि प्लेण के कंडिशन थी कि प्लेण एक सर्फेस है सही बात है और सरफेस बनेगा इनफाइनाइट लाइनों से मिलकर ये पहले हम सीख चुके हैं ठीक है ना बस दो पोइंट लिए तो मतल कहने है मतल क्या कि जो ये लाइन सेगमेंट है कहाँ पर है पलेइन पर है ठीक है और जिस पलेइन की एक्वेशन औरीजन से सही बात ना जैसे इस तरीके से माल लिए है ठीक है ना तो कहने का मतल कुछ इस तरीके से है ठीक है तो यहाँ पर औरीजन ओ पोइंट इस तरीके से यहाँ पर माल लो एक्स है वाई है जैड है सही बात क्यों क्योंकि जो ये दोनो पॉइंट कहां पर है 3D के अंदर यह पता हो ना जी में जो equation of a plane है इसी का दूसरा नाम यह भी तो था ना equation of a line ठीक ना कहां पर 3D या फिर space के अंदर यह हम पहले शीख चुगे हैं ठीक ना इस वज़े से तो जोई से आपर x मानो y z कहीं पर भी मान सकते हैं क्यों 3D की यह condition थी कि 3 axis हो कौन-कौन सी x y z और 3 एक दूसरे साथ mutually मतला आपस में perpendicular हो सही बात है तो इस तरीके से 3 एक दूसरे साथ perpendicular है z यहाँ पर नहीं है z इस तरीके से perpendicular है ठीक है तो बस दो point मान नहीं ठीक है इस तरीके से ठीक है इसके बाद क्या करना है बस एक तीसरा point r मान लो कुछ इस तरीके से और यह r इस line segment को lambda ratio 1 में cut कर रहा है ठीक है तो let क्या क्या कि जो यह r point है ठीक है कट कर रहा है किसको cut का मतलब divide किसको pq line segment को pq line segment को cut कर रहा है divide कर रहा है ठीक है इस तरीके से pq line segment को किस ratio में इन ratio lambda ratio 1 या फिर k ratio 1 मान लो वो जो इसे क्यों और मै इस रेश्यों में cut कर रहा है, सही बात है, इस तरीके सोचना है, ठीक है, तो बस इसके बाद, जैसे अब दो point है, P और Q कहाँ पर है, इस line पर, और यह line कहाँ पर है, plane के अंतर देख लो, infinite line नों में से, उन, infiniteों में से कोई एक line इस तरीके से मान ली, और यह line कहाँ पर, और कि पोईंट भी तो नाहीं कर रहे हैं कहां पर पोईंट लाई कर रहे हैं प्लेन के अंदर देख लो यह इससे यह सीटों पेपर यह है यह पे contemplate scored tämä थेगा न तो वह आप यहाँ पी और क्यों दोनों है सही बात है तो इस बात का मतल है कि कोई भी चीज ठीक ना किसी दूसरे पर होने या मतल क्या है उसकी equation को satisfy करेगा वो यहाँ पर point भी align भी है इस तरीक थोड़ा सोचना है सही बात है तो बस तो अगर यहाँ पर satisfy equation को satisfy करेंगे तो put कर लो इसी चीज को सही बात है कि P और Q lie है ठीक ना यहाँ से condition है ठीक ना कि P और Q lie कर रहे हैं plane पर तो therefore क्या लिख सकते हैं directly इस equation में put कर दो सही बात इस plane की equation को satisfy करेगा इस तरीक की सोचना है सही बात है तो एक बार X की जगए X1 Y की जगए Y1 Z की जगए Z1 ठीक है इतना सोचना है आपर 3 variable कौन-कौन से है X Y Z बस यह काम की चीज है ABC क्या थे direction ratio और D क्या कोई constant ठीक है तो बस put करो X की जगए X1 Y की जगए Y1 और Z की जगए इस तरीके से ठीक है इस तरीके से ठीक है नद D के बराबर सही बात है एक बार इसी तरीके से तो एक बार क्यों के लिए put कर लो क्यों भी तो क्यों भी सैटिस्फाई करेगा इसको तो एक बार इस तरीके से X2 Y की जगए Y2 सही बात है, इस तरीके Z की जगह है, Z to put कर दो, ठेक है, और D के बराबर, इस तरीके से, हाँ चोई से हैं, आपर इस D को इस तरीके से लिख सकते हो, वो चोई सरेगी, क्यों, क्योंकि D है कोई constant, उसको left hand side लिखो है, फिर right hand side, ठेक है, वो चोई सरेगी, ठेक है, और normally हम right hand side ल 3 है, क्यों है 3, ये बात बताओ, क्यों है 3, क्योंकि 3 axis की बात हो रही, X, Y, Z, देख लो, X, Y, Z की 3 axis की बात हो रही है, मतलब, यहां से, 3D के अंदर तो 3 axis थी, तो 3 ही direction ratio होंगे, 4 नहीं होंगे, थोड़ा सोचना है, बस, सही बात है, तो एक एक evasion ये मानलो, second ये मानलो, सह इस के बाद, अब R divide कर रहा, PQ को इस ratio में, सही बात है, तो हम direct coordinate of R लिख दे, coordinate of R लिख सकते हैं, सही बात है, कहां से, section formula से, थोड़ा सोचना है, और ये चीज़ हम पहले सीख चुके हैं, ठीक न, तो बस यहां पर direct section formula का result चेक करेंगे, या फिर को result अपलाई करेंगे, और ये चीज़ चेक करने हो, तो इस concept से, section formula concept से, शीख भी सकते हो, playlist से, ठीक है, तो बस क्या करो, coordinate of R, direct लिखने का क्या तरिक का बता था, R के direct coordinate लिखने का क्या तरिक का था, पहली बात तो coordinate को simply define करना, अपनी language में, कि ये distance है, अपनी, अपनी axis पर कहां से, ओरीजन से, ठीक है तो बस direct trick apply कर दो, क्या का था, कि cross multiply करने है, सबसे पहले x वाले distance हों की, सही बात है, क्यों क्या है, x2, y2, z2, इस तरिक की से, ठीक है, तो cross multiply x वाले distance हों की, तो lambda into x2 लिख दो, direct trick, सही बात है, और cross multiply 1 की x1 के साथ, इस तरिक की सोचना है, इस तरिक की से, x1 into 1 करोगे तो x1 और divide में ratio का sum आएगा, क्या है ratio का sum, lambda plus 1, इस तरिक की से, थोड़ा सोचना है, सही बात है, पहला चुका है coordinate, अब r के coordinate पर तो 3 आएँगी, सही बात है, क्यों आएँगे 3, क्योंकि r भी तो इसी plane पर है, सही बात है, plane को, या पिर ये बात को space के अंदर, थोड़ा सोचना है ठीक है, तो r की भी 3 value आएँगी, जैसे 3 distance हैंगे, वो किस तरिके define करना चाहिए, तो इस बात को वो choice रहेगी, ठीक है, तो बस cross multiply, अब की बार y वालों के, y पर, इस y2 का मतल क्या है, y axis पर distance, कहां से, इस वाली 0 से, सही बात है, और ये y1, तो lambda into y2, इस तरिके से, सही बात plus का sign, और एक बार 1 की multiply y1 के साथ, तो y1 रहेगी, और निचे sum आएगा, direct result apply करें, section form लागा, ठीक है, एक बार अब की बार z वालों को, इसी तरिके से cross multiply lambda z2, और एक बार 1 की multiply z1 के साथ, तो z1 रहेगी, और इस तरिके से sum lambda plus 1, सही बात है, बस यहां पर ज्यान देनी बात क् यहां आपर जो ratio internally या फिर externally, इस बात का मतलब है, जो यह r point है, इस line के अंदर होगा, या फिर bar होगा, उससे हमें कोई मतलब नहीं, यह बात last part में discuss की थी, ठीक है ना, अगर result lambda का, अगर result positive आए, तो तो यह अंदर होगा, और lambda result अगर negative आता है, यह बात section formula में भी सीख की थ ठीक है, ठीक है अगर lambda result positive आए, तो internally का case है, ठीक है, और lambda value negative आए, तो externally का case है, ठीक है, बस directly put करो, ठीक है, आर आ चुका है, आर की value आ चुक है, मतलब आर point आ चुक है, जैसे P और के हुआ था, आर भी आ चुका है, सही बात है, अब आर भी तो इसी plane पर है, या फिर वो line segment का और line segment काहाँ पर है, plane पर, थोड़ा सुचन है, जैसे plane के अंदर infinite line, infinite point काहाँ से, जो pattern सीखा था, वहाँ से same बात, तो ये point वाली बात अपलाई कर रहे है, सही बात है, तो ये आर भी कहाँ पर है, प्लेन की equation को भी satisfy करेगा, फिर सही बात है, तो आर की value पुट कर दो, यहा सोचना, r point जो है, और r की value पुट कर दो, ठीक है, जो x की जगह, जो r का result था, सही बात है, और क्या result था, जो lambda इस तरीके से result है, lambda x2, पलस x1, नीचे lambda पलस 1, इस तरीके थोड़ा सोचना, और कुछ नहीं करना, पलस का sign, b as it is, y की जगह पुट करोगे, जो r की value थी, ठीक ह की तरीके से, c, z, इस तरीके से, z की जगह, क्या पुट करोगे, जो z पर distance था, lambda into z2, इस तरीके से, पलस z1, ठीक है न, lambda पलस 1, और किसके बार आपर देखे, थोड़ा सोचना, और कुछ भी नहीं है, ठीक है, अब इसके बाद, यहाँ पर rearrange कर सकते हैं, हम इसको, rearrangement रहेग इस तरीके से, बस, सबसे पहले, lambda पलस 1, इस ट्रम के भी अंदर है, ट्रम कैसे पता चलती, बीच में, पलस और माइनर साइनों से पता चलती, c, d, c, बात है, ठीक है, तो कितनी ट्रम में, left hand side, 3 है, थोड़ा सोचना है, ठीक है, तो यहाँ पर भी, lambda पलस 1, common है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, और divide में, कुछ इस तरीके से, सही बात है, अंदर क्या पचेगा, इनकी multiply, कर दो, इनकी, अंदर multiply, एकी multiply, इन दोनों फेक्टर होगे, साथ होगी, calculation और कुछ नहीं, ठीक है, तो क्या होगा, a, lambda, x2, इस तरीके से, और a की multiply, यहाँ पर, a, x1, इस तरी तरीके से, यह factor 12 जुका, तो c की multiply, अंदर कर दो, थोड़ा सोचना, इस तरीके से, सही बात है, और right and side इस तरीके से, ठीक है, बस, इसके बाद, फिर से, calculation है, जैसे, यहाँ पर, lambda वाली टरम देख लो, एक एरी, एक एरी, एक एरी, सही बात, lambda कॉम्बन है, यहाँ से, तो इस तरीके से, और एक बार यहाँ से c into z2 बचेगा, सही बात है, c into z2, पलस का sign, यहाँ से ax1 इसको agitize रख लो, ax1 पलस by1 पलस c z1, कुछ इस तरीके से, ठीक है, और right and side is d, ठीक है, अब इसके बाद, ठीक है, बस यहाँ पर value पुट करने, जो first equation कुछ इस तरीके से थी, ठ मतलब p point को जब put किया था, c z1 d के बापर इस तरीके से, सही बात है, तो यहाँ पर value पुट कर दो, ठीक है, लेकिन, लेकिन यहाँ पर यह चीज़ जोगी, ठोड़ा सोचना है, 0 के बापर आजये result, क्यों, मालो ही, अगर इसकी value यहाँ पर d k equal put कर दी, जैसे right and side में d, सही बात है, फिर यहाँ पर यह क्यों point का result था, मतलब second equation जी, सही बात है, यह भी d के बराबर यहाँ पर क्या बनेगा, lambda into d plus d, जैसे यह बन जाएगा, lambda into d plus d, d common लोग यह lambda plus 1, इस तरीके से choice है, यहाँ पर यह कोई condition है, यह put कर लो, मतलब यहाँ पर इसको d के बराबर put करना च जाती हो, तो क्या आएगा, इस तरीके calculation totally, ठीक न, lambda into इसकी जगह क्या आएगा, d, मतलब second equation का result, सही बात है, यह as it is d, सही बात है, जो first equation थी, और right hand side में इस तरीके से, देख लो, सही बात है, ठीक न, तो 1 by lambda plus 1, तो यहाँ से क्या को मनाएगा, d को मनाएगा, उपर से, सही किसे, सही बात है, d से d cancel हो जाएगा, d से d cancel हो जाएगा, ठीक न, एक और काम की बात ही है, पर कि, जोनो साइड सेम चीज़, बराबर हो, divide कर सकते हो, direct, लेकिन, काम की चीज़ कहा, जब constant हो, ठीक न, यह चीज़ ब वैसे हम बार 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 भी सीख चुके हैं, ठीक न, इसक एक simple सा example ले लो, यह था example, सही बात, x square is equal to x, अगर यहाँ पर x से एक power direct कर दी, तो x का result आएगा 1, लेकिन यह चीज़ गल्त, क्यों, इस शी को solve करने का दूसरा तरीका यह भी तो है, इसको left hand side लेके आओ, सही बात है, और यहाँ से x common लोगे, कुछ इस तरीके से, सही बात है, और दो factor की multiply 0, कब आएगी 0, या तो पहले ली चीज़ 0, या फिर दूसरी चीज़ 0, सही बात है, दो case बनेंगे, और यहाँ से इस तरीके से, तो x की value 0 और 1, दो possible है, क्यों, यह चीज़ कहां से define करोगे, यहाँ से, कि maximum power जीतनी हो, ठेक है न, equation के अंदर variable की जीतनी maximum power ह या फिर root को, वो चोई से, तो 2 power है, maximum से मतलब है, तो 2 value आएंगी, थोड़ा सोचना है, हाँ, यहाँ पर d से d cut कर सकते हो, ठीक है न, क्यों, क्योंकि हमें पहले इसे पताए, यह कुछ constant value होगी, यह कुछ constant value होगी, मतलब variable नहीं है, यह बात कहां पर apply करोगे, variable के case में, हमे यहाँ पर क्या पचाएगा, 1, cross multiply कर दो, lambda plus 1, इस तरीके से यह चीज, lambda plus 1, सही बात है, क्योंकि यह cross multiply, यहाँ पर cross multiply क्योंकि, मतलब, यह किलो same factor है, cut कर सकते थे, नहीं कर सकते, क्यों, क्योंकि ratio मानना था, हमने, lambda ratio 1, सही बात है, इस बात का मतलब, lambda variable है, थोड़ी है, पत बस, यहाँ पर 1, से 1, cancel हो जाएगा, सेम चीज है, constant है, तो lambda बरापर है, और यही चीज, परूब करनी थी, सही बात है, ठीके न, इस तरीके से, और normally हम जैसे right hand side, 0 परूब करते हैं, ठीके न, मतलब, यहाँ पर यह चीज है, और 0 कब आ जाएगा result, जब इसका नाम, कुछ इस तरीके से, लेके चलो, यह मतलब, इस right hand side को 0 बना दो, यहाँ पर कुछ इस तरीके से, मतलब, जो equation of plane, इस तरीके से लेके लो, left hand side में D दे दो, तो right hand side, मतलब, फिर वहाँ पर result 0 आ जाएगा, यह नहीं का, यह मतलब, वो जो इस है, कि इस तरीके से परूब करना चाथ थोड़ा सोचना है, ठीक है, तो इस तरीके से, यह है equation of plane, ठीक है, equation of plane कुछ इस तरीके से रेगी, बस यहाँ अबर पता होना चीए, x, y, z से point बनना है, point बनेगा x, y, z से, सही बात है, a, b, c, direction ratio है, d कोई constant है, इतना सोचना है, इस तरीके से prove रहेगा, ठीक है, अगर आप झाल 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